और यूरूप से इरान इस्राइल जंग में बिटेन भी अपकूद पड़ा है बिटेन के प्रधनमंत्री रिशी सुनक ने कहा है कि इरान के ड्रोनों को बिटेन की रॉयल एरफोर्स ने तबाह कर दिया उदर इस्राइल के पलद्वार की देशत में इरान के अंदर लोगों में बेचैनी देखने को मिल रही है काई इंटरनेशनल रिपोर्स में दावा किया गया है कि लोग अपने गाडियों में पैट्रोल भरवाने के लिए भाग दौड कर रहे हैं लोग युद्ध की वज़े से खौफ में हैं तेर्स सौ से ज्यादा ढूँ पीज क्रूज मेसाइल सौ से स्यादा बैलेस्टिक मेसाइल तीन देशों की जमीन एराण, एराग और यमन गरिब तीन सो ढूँ, क्रूज और बैलेस्टिक मेसाइलों के साथ एराण, सीरिया, यमन और एराग की धरती इस्रेल पर तीन तरफा हमला हो गया। इरान के सरवोच नेता आयतल्ला खामनेई के एक इशारे पर इस्रेल को दहलाने के लिए दुनिया के तीन देशों से सैक्रो मिसाइल ब्रोन इस्रेल पर जूट पड़े। इस्रेल का आयरन डोम एक्टिव हो गया। इस्रेल का एरोग डोम भी जंग के आस्मान में कहर खाने लगा। एक अप्रेल को सीरिया के अंदर इरान के दूतावास पर हुए हमले और इरान के जन्रलों, सैनिकों, अधिकारियों और नागरिकों समेथ 13 लोगों के मारे जाने के बाद इरान के सर्वुच नेता खामनेई ने जो वादा किया था वो बदले का वादा पूरा कर लिया जिसका नाम था Operation Truthful Promise लेकिन अब इस जन्ग में आगे क्या होने वाला है? क्या ये जन्ग बढ़ने वाली है? इसरेल अब क्या एक्शन लेने वाला है? आखिर क्यों इरान जन्ग शुरू करने के तुरंद बाद संयुक्त राश्र पहुँच गया? रात भर यवरअप के कौन-कौन से देश इरान के हमलों के खिलाफ इसरेल की मदद करते रहे? अमेरिका की राश्रपती और अमेरिका के उपर राश्रपती ने इसरेल की सुरक्षा और इरान पर कारवाई को लेकर आखिर क्या बयान दी है? आखिर इसरेल की war cabinet इरान के खिल पर हुए हमले से जैसे इसरेल पर इरान में ताबर तोड तीन सो ड्रोन और मिसाइल दागे और इसरेल का आइरन डोम और एरो डोम एक्टिव हो गया वैसे ही पूरे इसरेल में छेताउनी के साइरन बजुट है इसरेल के तमाम लोग और नावे सुरक्षा के लिए बने हुए बंकरों और बंशेल्टर्स की तरफ दोड़ पड़े इसरेल की पूरी आर्मी इरान के हुए हमले से बचाव करने में जी जान से जुट गई फिलहाल जुद के स्थिति ये है कि इसरेल मनोवैक्यानिक जंग लड़ने में आगे निकलने की कोशिश कर रहा है इसरेल की तरफ से ये बयान दिया गया है कि इरान की तरफ से फायर किये गए सभी ड्रोन और मिसाइल लगभग 99 प्रतिशत तक इसरेल के एर डिफेंस हवाई सुरक्षा के द्वारा रोक दिये गए हैं लेकिन अराद के पास बेडोईन शहर में इरान की एक मिसाइल का हमला कामयाब हुआ है जहाँ पर 7 साल की एक लड़की खायल होई है इसरेल के एक मिलिटरी बेस के हवाई पट्टी को नुकसान पहुचाने का दावा शुरुवात में किया गया था क्योंकि यहाँ पर एक ट्रूज मिसाइल के सफल हमले की बात कही गई लेकिन इसरेल ने फॉरण इसी एर बेस का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इसी हवाई अड़े पर F-35 लड़ा को विमान उतर रहा है इसरेल ने साफ साफ कहा है कि इरान के हमलों का उसकी हवाई पट्टी पर कोई असर नहीं हुआ दूसरी तरफ इस्लामिक रिवोलुशनरी गार्ड कॉप्स के कमांडर इनचीफ हौसेन सलामी ने भी चेतावनी दी है कि तेहरान अपने हितों, अधिकारियों और नागरिकों पर हुए किसी भी इसरेली हमले के खिलाफ जवावी का रवाई करेगा उन्होंने कहा कि हमारा हमला जबरदस्त रहा, इसरेल को उमीद से ज्यादा चोट लगी है हमने हमला करके अपने सारे निशाने सही लगाए है इरान के सर्षास्त्र बनों के चीफ अफ स्टाफ मेजर जनरल मुहम्मद बागेरी ने एरान के सरकारी टीवी में बयान जारी किया है कि अगर इस्रेल ने इरान के खिलाफ जवाबी कार्यवाई की तो हमारी प्रतिक्रिया इस सैन्य कार्यवाई से कहीं अधिक बड़ी होगी ये तस्वीर देखिए जिस स्वक्त इरान और उसके सायोगियों के दरब से मैसाइल और गोन इस्रेल पर हमला कर रहे थे उस वक्त और उसके बाद कई घंटे तक सीरिया, इरान, इस्रेल, जॉर्डन के आस्मान पर कहीं एक भी यात्री विमान लोकेट नहीं हुआ यानि पूरा एर स्पेस बंद कर दिया गया था टाइमस अफ इस्रेल के मताबिक इरान और उसके सायोकियों की तरब से 170 ड्रोन फायर किये गए ये सारे ड्रोन इस्रेल ने मार दिये, यानि एक भी ड्रोन इस्रेल की धर्की को हिट नहीं कर पाया इरान ने 30 क्रूज मिसाइलों से फायर किया, इनमें से 25 क्रूज मिसाइल इस्रेल के हवाई सुरक्षा खबच ने धोस्त कर डाली, इरान ने 120 बलेस्टिक मिसाइल फायर की, इनमें से ज़्यादा तर लंबी दूरी तक जाकर एर डिफेंस करने वाले इस्रेल की मिसाइल, एर सिस्टम ने नश्ट कर दी इस्रेल की राश्रपती ने इस्रेल की सेना का धन्यवाद दिया कि उसने इरान के हमले को सफल नहीं होने दिया अमेरिका के सेंट्रल कमांड के चीफ जनरल माइकल कोरिला इस्रेल के अंदर किछले कई दिनों से मौझूद है और रक्षा मंत्री योगैलन के साथ ओन की चर्चा जारी है जैसे एईरान का हमला हुआ इस्रेल के रक्षा मंत्री योगैलन ने अमेरिका में फोन किया इस्रेल के द्रधान मंत्री बेनमίν नेतन याहू ने X पर एक संदेश पोष्ट किया उन्होंने लिखा कि हमने रोख, हमने ख़देड़ा, साथ मिलकर हम जीते लिए नेतन याहू और बाइडन के बीच फोन पर भी बात चीत होई है एक अमेरिकी न्यूस चैनल के रिपोर्ट के मताबिक नेतन याहू ने बाइडन से कहा है कि इसरेल जीत गया है क्योंकि एरान कोई भी बड़ा नुपसान करने में सफल नहीं हुआ है अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी बिलिंकन इस सुवक्त दुनिया के सबसे व्यस्त विदेश मंत्री है और इन देशों के माधिम से इरान पर दबाव डालना चाहते है कि इरान अब इस मामले से पीछे हटे जबकि पश्यमेशिया के इस्लामिक देशों से बात करके भी एंटनी बिलिंकन इरान को अलग धलग करने की कोशिश में जुटे हुए इस्रैल पर हमला करने के फौरण बाद इरान के शेहरों में जबरदस्त जश्ट मनाया किया दूसरी तरफ इरान ने संयुक्त राश्र को एक पत्र भी लिखा और इस पत्र में ये कहा गया कि यूएन के चार्टर 51 के तहर उसे इस्रैल के द्वारा किये गए हमले का बदला लेने का अधिकार है और उसने यूएन के चार्टर का ही पालन किया है इरान ने कहा कि वो इस युद्ध को आगे नहीं बढ़ाना चाहता है अमेरिका के राश्वपदी जो बाइडन की शुरुवाती प्रक्रिया बहुत संतुले थे अमेरिका ने कहा है कि इस्रैल इस मामले को अब ज्यादा तूल ना दे और शांती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाए दूसरी तरफ इरान ने हमला करने के बाद अमेरिका और इस्रैल को धमकी दी है इरान सरकार का साफ साफ कहना है कि अगर इस्रैल ने इस हमले के बाद पलटवार किया तो इरान वेस्ट एशिया में मौझूद अमेरिका के छेकानों पर बड़ा भीशन हमला कर सकता है इरान ने अमेरिका मुधमकी देते हुए कहा कि अगर अमेरिका ने इस रेल का समर्थन किया तो इसका जबाब दिया जाएगा यानि हर हाल में आप इस रेल के बाद पलटवार अमेरिका पर होगा इस वक्त सीरिया के अंदर अमेरिका के 800 सैनिक है इराग के अंदर अमेरिका के पच्छिस सौ सैनिक है, कोवैर्ट के अंदर अमेरिका के तेरह हजार पांच सौ सैनिक है, जॉडन के अंदर अमेरिका के तीन हजार सैनिक है, सौदी अरब के अंदर अमेरिका के सताइस सौ सैनिक है, कतर के अंदर अमेरिका के दस हजार सैनिक है के हमले से बचाओ करने में पूरी मदद की है अमेरिका की शुरुवाती प्रतिक्रिया तो यही है कि युद्ध आगे ना बढ़े लेकिन इस्रेल इरान के हमले के खिलाब पलटवार करेगा या नहीं ये इस्रेल की युद्ध कैबिनेट में तै होगा फिलहाल इस्रेल के के अंदर साइड लाइन करने की जवर्दस्त पूटनेतिक अभियान में लग गया है और देखिए इस वक्त इसराइल की पूरी एरफोर्स का फोकस गाजा से हटकर इरान की तरफ हो चुका है और इसलिए उसने अपना सबसे खतरनाख फाइटर जेट 24 घंटे लॉंग इजवाले ऑपरेशन के लिए तयार कर दिया है पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इसरेल यवाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम लिये जा रहे हैं ये इरान, इसरेल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अप्रेल के महीने में ही एक बड़ा युद करवा सकती है क्या अप्रेल के महीने में इरान और इज्रेल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर चेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली विमा जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादर फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीख में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे वड़े खासियत है F-35 के अधित्त प्रफ्तार करीब 2000 किलोमेटर प्रति घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार की से ट्रैक कर पाते है यही वज़े है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इसरेल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रखता है इस विमान को रोपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन बहुत ही घार तक ड्रोन वाली मिलिटरी पावर ने कि इसरेल हो चाहे अमेरिका उसकी ड्रोन शक्ती से पश्चिन एशिया में उसका कोई दुश्मन नहीं बच सकता सवाल है कि युद्ध का दायरा बढ़ने पर क्या अमेरिका के मिलिटरी अड़े इरान का अगला टार्गिट होगा पाकिस्तान में एक बार फिर से अग्याद बंदुग धारियों को कोहराम चारों तरफ देखने को मिला पाकिस्तान के अंदर उस अमीर सरफरास का कत्ल हो गया जिसने भारतिय कैदी सरबजीत सिंग की हत्या की थी इस चेहरे को आप पहचानते हैं ये वही सरबजीत सिंग है जिनकी जान की सलामती के लिए करोडों हिंदुस्तानी कई सालों तक दूआ करती रहे आखिर 2 माई 2013 को पाकिस्तान के अंदर सरबजीत सिंग को मार दिया गया था लेकिन जिस अमीर सरफरास ने सरबजीत सिंग के हत्या की थी उसी अमीर सरफरास को अब अग्यात बंदूकदारियों ने मौत के घाट उतार दिया है ये शब्द इस स्वक्त पूरी दुनिया में बहुत चर्चा में है ब्रेटन के अकबार दे गार्डियन ने पाकिस्तान के अंदर अग्यात बंदूकदारियों की दैशत पर एक स्पेशल रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसमें दावा किया गया था कि ये अग्यात बंदूकदारी भारत के खोफे अजेंसी रौ के एजेंट है जो पाकिस्तान के अंदर मौझूद भारत के दुश्मनों से खौफनाक बदला ले रहे हैं और अब अचानक पाकिस्तान के अंदर सरपजीद के हत्यारे अमीर सरफराज के मौडर के खबर ने पूरे देश को चौका दिया है सरपजीद सिंग भारत पाकिस्तान सीमा पर बसे तरंतारन जिले के भीखी विंड गाउं के रहने वाले किसान थे 30 अगस्त 1990 को वो अंजाने में पाकिस्तानी सीमा में पहुँच गये थे जहां उनको पाकिस्तान की सेना ने गिरफतार कर लिया था तब उनकी उम्र 26 साल थी बेटरन के अकबार दे गार्डियन के दावे के बाद पाकिस्तान ने भारत पर आरोप लगाये थे अब अक्याद बंदूक धारियों के गोली से मारे गए अमीर सरफराज पर भी पाकिस्तान के अंदर भी मातम शुरू हो सकता है और यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्धासर होगे